है गाइज वेलकम तो नौलेज हब वर्य इंपोर्टन इंफोर्मेशन फोर यू कि वर्ट्सप जो है अब वह हाई कोड चले गिया है अब अब वट अब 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 इट वर्ट्सप मुश्ट डेली हाई कोड अगेंस आई टी इंटेमेडियरी रूस 2021 mandating it to trace first originator of information बिसिकली जो मैंने कल पीडियो सेंड की थी 25 में को और ये बोला था कि 26 में से वाट्सप और जितने भी social media companies है Twitter, Facebook तो ये सारी क्या हो जाएंगे बैन हो जाएंगे तो बिसिकली इसमें हुआ क्या है ठीक है तो अलाट तो नोओ, अलाट तो डिसकल्स अबाओ इस बन तॉपिक तो इसमें अच्छल में वर्टसप उसने मूप किया है डेली हैक उट को और उसने कहा है कि ये राट टू प्रविश्य का मामल है और हाव कें दे मैंडेटिटि इट टू ट्रेस फर्स ओर्डिनेटर और अगर आपने हाई का मैसेज भी भेजा है तो गौर्मेंट की जो गाइडलाइन्स हैं इसमें ये कहती हैं कि जितनी भी सोचल मेडिया कंपनीज हैं वो इस मैसेज को इंक्रिप्टेट करके इस मैसेज को सेफ रखेगी और इसका एक कोड बनाएगी जिससे बहुत से मैं अग है अगर मैं किसी को क्म-मेनल आप्पिस करता हूं और मैं उसको बहुत सारे लोगों को मैं सेंड कर देता हूं तो गौर्मेंट को पता कैसे चले गा कि वो इस्टार्टिंग मैंनी की है तो यह वट्च्झप से कहा जा रहा है तो या आप जितनी भी सोचल मीडिये कंपनी से आप उजानों कुछ भी लिखते हैं तो आपको क्या कर आप आपकी जितने भी मेसेज हैं अभी तक क्या होता था कि encrypted to encrypted encryption इट मेंस की आपकी जो messages हैं वो एक code के through like h50 मैंने high लिख दिया तो उसका like what's up के पास क्या message जाएगा 50921 तो इस तरीके के उनके पास code होते थे बट अब government ने जिस तरीके से you can see in this one article की government ये कह रही है कि अब आप लोगों को ये सारे के सारे रखने पड़ेंगे messages save the economic times का भी you can see ये article है कि what's up choose government of India overchat traceability says new IT rules will kill privacy traceability trace advance कि किसी भी व्रति के message को trace करना like मैं मैंने कहा ना कि अगर मैं हाई लिखता हूँ तो उनको एक क्या बनाना पड़ेगा उनको एक simple से तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर उनको एक manage करना पड़ेगा यानि कि इस message को like मैंने अगर हाई लिखाया किसी व्रति को इस message को उन्हों ने क्या करना पड़ेगा manage करना पड़ेगा अपने data पर अपने data store पर उनको यह सारी तो यह कहां से वहाँ वर्टसप पर से वहाँ वर्टसप के data store पर से वहाँ ठीक है तो ऐसी अगर social media companies सारी में यह सारी चीज़ें होंगी तो government के लिए कि आपने यह बनाना है लाइक कि अगर मैं हाई बेस्ता हूं तो आपको यह code बनाके रखना है ताकि बहुत समय मान लों कि अगर किसी व्यक्ति ने कुछ गलस चीज़ें लिग दी है और बहुत सारी लोगों को क्या करती है उसे जो investigation officer है वो directly WhatsApp के पात जाएगा और कहेगा कि भीया यह message का मेरे को code का बताओ कि यह किस व्यक्ति ने send किया था तो basically यह सारी चीज़ें क्या है यह नई guideline में थी ठीक है जिसके जिसको WhatsApp और जितनी भी social media company है एक को app को छोड़के किसी ने भी इसको अभी तक follow नहीं किया है अच्छा एक article और very important कि government has to wait I'm showing you the government has to propose that WhatsApp assign an alphanumeric has every message sent through its platform as a solution to break the deadlock over it means alphanumeric has जो मैंने आपको बताया कि alphanumeric has है कि actual में तो basically alphanumeric has जैसे मैंने कहा ना कि high लिखा मैंने तो high it means कि यह save हो गया 09 as 1q यह कहां save हो गया WhatsApp के data store पे ठीक है अब कभी government को चीए कि भाईया मैंने क्या ठीक है तो WhatsApp के पास जाएगी और WhatsApp अपने data store पे देखेगा कि भाईया यह high का message इस पे क्या है कि आपको alphanumeric has assign करना पड़ेगा अपने social media platform पे ठीक है तो यह सारी add particles इस पे है अब अच्छा बहुत important चीज यह भी है कि जिस तरीके से WhatsApp हमेशा कहता है कि WhatsApp tells Indian government user privacy has priority तो बैसिकली इसमें एक चीज यह है कि WhatsApp हमेशा से social media companies हमेशा से यह कहती है कि मैं आगर किसी को message कर रहा हूं ठीक है कि थार्ड परसन को message कर रहा हूं तो भाई WhatsApp उसको क्यों पड़ेगा ठीक है और WhatsApp कुसको पड़ना भी निची है as a privacy law हैनि कि हम चाहते हैं कि हमारी privacy बने रहे तो वडिशिकली वर्सब उसको नहीं पड़ेगा तो वर्सब उसको नहीं पड़ेगा बट अप हुआर्मन यह कह रही कि भाईआ उसको आप सेब रहो हम यह नहीं जह रहें कि आप उसको पड़ो बट कभी ऐसे केसे आ गए जो इंटर्नल सेक्योर्टी कमिनल जो अब्यूजिंग है या धर्म जाती छेतर वाथ इस तरीके से जो भारत को तोने की कोशिस करते हैं उनको क्या करना है उनको कैसे पकड़ा जाएगा उनको इस तरीके से पकड़ा जाएगा जो अल्फानिमरिक हैस कंपनी आप यह बहुत इंपोर्टेंट है नाव लास्ट वाट इस राइट तो प्रेवेसी देखो राइट तो प्रेवेसी आज आप आप आर्टिकल 21 में इंडिन कॉंस्टूशन में कि भीया नो परसंट सेल बीडिप्राइब ओफ इस लाइफ और परस्नल लिवर्टी एक्सपेक एक्सEPPT according to the procedure established by law तो लोग के कोई कि किसी को भी यह हक नहीं है कि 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 किसी की परस्नल लिवर्टी पर या किसी के प्राइवेसी पर वो क्या करें दखलनाजी करें तो बिसिकली यही चीज को लेके Article 21 को लेके ही वो कहां गये High Court गये Government के अग्हिष्ट ठीक है अब दूसरी बात एक चीज ये भी है कि भाई देखो वाट्स आप और जितनी भी सोशल मीडिया कमपनीज हैं इसमें दो कंसर्ण हैं दो रीजन है कि एक तो वो सिरिसली चाहते हैं कि भाई प्रैविसी बनी रहे ठीक है जितने भी लोग हमारी यूजर से हैं क्योंकि भाई यूजर से ही वो मिलियन सॉफ डॉलर सॉफ बहुत साथ पैसा कमाते हैं मिलियन बिलियन ठीक है तो वो यह चाहते हैं कि यह तो प्रैविसी बनी रहे ठीक है औ प्रेटाको जो है वो स्टोर करना है तो इसमें क्या होगा गार्डर ङो को मैंफ़ने करना हूँ तो इस मैसेज को मान लो की गौर्फंएंट चाहती गिए यह मैसेज किस नहीं कि या दा तीन साल बाद यज़ने कैसी हो मतback 0 में जो इस वेक्ति ने मैसेज किया था उसको दिखाओ उसको बताओ कि इसने किस स्टार्टिंग में किस ने मैसेज किया था तो इससे क्या होगा कि यह वेक्ति जल्दी पकर में आ जाएगा तो बिसिकली इसमें क्या है कि मैन पावर बहुत है सिरदर्द बहुत है ठीक है स्ट गुट बाय जाहिन